पेशी पुलीस तफीशी रिपोर्ट भी जमा कराएगी जैनब केस और शहबाद सरीफ की न्यूज कानफरेंस का कौम इसेमली में तज़करा पंजाब में कसूर जैसे हज़ारों वाकियात हुए बच्छी के बाद को साथ बिठा कर तानिया बजाना शर्मनाक अग्दाम है खुर्शीत शाह शहबाद सरीफ के अमल से कौम की दिल आजारी हुई मौफी मांगनी चाहिए खुर्शीत शाह का इजारे ख्याल बच्छीों का कतल पंजाब हुकूमत के लिए शर्मन्दगी या खुशी खादमे आला जैनप के कमज़ता बाग को साथ बिठा कर तानिया वजवाते रहे हसी का दोर चलता रहा मजलूम बाग बोलने लगा तो वज़िर आला शेहबास शरीफ ने माई खटवा दिया मैं सब का मश्गूर हूँ और उनकी सब की इस्तमाई कावई थे आज हम मुल्णम को पकेड़ में कांगयों पे जी यह फरमाई जी यह फरमाई जी यह फरमाई जी यह फरमाई किसी की दिलाजारी करना मकसद नहीं था सोशल मीडिया पर बात को इशू बनाने की कोशिश की गई केस्की समाथ के दारान चीप चस्तिस ताकिब निसार केरे मांक्स राओ अन्वार को फरार कराने की कोशिश में सिंध पुलीस की मौवनत महकमाना इनुसी की अदम दस्तियाबी आफ लोड का बाइस बन गई साविक S.S.P. सरकारी मलाजिम होने के बावजूद अकामा होल्डर दुबई के सथथथ दौरे किये इसादा की जानिब से हिच्वेरी ट्रस्ट के अकांट बहाल एहतसाब अदालत ने फैसला सुना दिया हम नहीं चाहतें अकांट से सारी रकम निकवाल दी जाए जज मुहम्मद बशीर के रिमांस खाजासिफ के गर मुल्की अकांट में करोड रुपए की बेनामी मुन्तिकली का इंकिशाप तरीक इनसाफ का दस्तावेजी शवाहिद हासल करने का दावा उस्मान डार की इम्रान खांट से हम मुलाकात खाजासिफ ना एहली केस पर मुशावरत तरीक इनसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन में बेजाबद्गियों का केस पीटी आई ने तफसिलात जमा करवाने के लिए मज़ीद वक्त मांग लिया समाथ 8 अरवरी तक मुल्टबी अदालते करप्शन फ्री होनी चाहिए करप्शन करने वाले या रिश्वत लेने वाले बदकिस्मत होंगे चीफ जस्टिस आते जाते रहेंगे इदारों को मजबूत करें चीफ जस्टिस लहॉर हाई कोट मनसूर अलीश शाथ का खिताब मुल्टान में फ्री उन्जा का एक और मरीज जान की बाजी हार गया नश्टर अस्पिताल में मरने वालों की तादाद 34 हो गई पंजाब इन्वेस्टी में तालिमी सरगरिया बहाल जामा के होस्तिस में ताहाल पुलीस ताइनात वाटर केनन भी तयाद हज दर्फ़ास्तों की वसूली का आज आखरी दिन अब तक 3,25,000 से जाएद दर्फ़ास्ते वसूल 26 जन्वरी को कुरंदासी होगी सिमाली वज़रिस्तान के सरदी अलाके में ड्रोन हमला घर पर मिजाल दागे गए तालिबान कमांडर रहसान और फनूरे समयत दो अफराग हला अफ़ान चेहर जलालाबाद में सेवडी चिल्डर्ण की आफिस पर देशत गल्दों का हमला फोर्सिस के साथ फाइरिंग का तबादला, मतादिज जखमी, हलाकतों का खच्चा बर्तानिया में लौड नसीर के घर चोरी आसिवली जर्दारी की तरफ से दी गई तोफे में तलवार डबे से निकाल कर मेज पर रख दी गई ये क्या पैगाम है? वारदात में गएर मुल्की इंटेलिजन्स का हाथ हो सकता है लौड नसीर की 24 न्यूज से गुफटबू लीबिया के शहर बिन घमाकों में 22 अफराद हलागती सखमी होगा 24 न्यूज, HD डेटा है पाकिस्तान और दुनिया भर की हर कबर बरवक्त लेकिन जिन्दगी की तेज रफसारी में आप कुछ मिस कर जाएं तो फुरसत मिलते ही आएं 24 न्यूज, HD के यूट्यूब चैनल पर आपको मिलेगा सब कुछ न्यूज बुलिटिन हो या हो कोई प्रेस कॉंफेंस या भिर आपका पसंदीदा कोई हो प्रोग्राम अब कभी कुछ भी मिस नहीं होगा 24 न्यूज, HD, यूट्यूब चैनल स्यासत अगर अबादत है तो बाकिरदार प्यादतें क्यों नहीं चम्बूरियत अगर बहत्रीन निजामे हुकूमत है तो फिर अवाम तक समराज क्यों नहीं पहुंचते इंसाफ, आइन और पानून की अमद्ध चाथी 20 कल खेला जाएगा एहमद चैसाद, आमिर यामीन, मुहमद अफीस को स्कॉट में शामिल करने और मुहमद नवाज, रोमान, रईस, पही मश्रफ को ड्रॉप किये जाने का इमकान अमरीकी रियासत में बरफबारी के 22 पिसलन, स्कूल बस मुखालिफ सिम्थ मिसलती हुई कार से टकरा गई, 29 बच्चे बाल बाल बच गए फिल्मे दुनिया के सबसे बड़े औसकर रिवार्ट्स, 2018 के लिए नाम जद्कियों का इहलान फिल्म कॉल मी बाई यूर नेम, डार्क एस्टार, डंकरिक, गेट आउट लेडी बर्ड, फाइट 24 News HD देता है पाकिस्तान और दुनिया भर की हर ख़बर बरवक्त लेकिन जिन्दगी की तेज रफसारी में आप कुछ मिस कर जाएं तो फुरसत मिलते ही आए 24 News HD के यूट्यूब चैनल पर आपको मिलेगा सब कुछ न्यूज बॉलिटिन हो या हो कोई प्रेस कॉंफेंस या भिर आपका पसंदीरा कोई हो प्रोग्राम अब कभी कुछ भी मिस नहीं होगा 24 News HD यूट्यूब चैनल सियासत अगर अबादत है तो बाकिरदार प्यादतें क्यों नहीं जम्बूरियत अगर बेहतरी निजाम हुकूमत है तो फिर अवाम तक समराज क्यों नहीं पहुंचते है इंसाफ, आइन और पानून की अमलदारी में कौन लोग रुकावट है 35 साल से जादा जम्बूरी दौर में मैशक और अधारे क्यों कमजूर है इसलामी जम्बूरिय पाकिस्तान के अम्बूरी ट्वैंटिफोर न्यूज बाख़वर 24 खंटे 24 न्यूज एच्जी देता है पाकिस्तान और दुनिया भर की हर ख़बर बरवक्त लेकिन जिन्दगी की तेज रफसारी में आप कुछ मिस कर जाएं तो फुरसत मिलते ही आए 24 न्यूज एच्जी के यूट्यूब चैनल पर आपको मिलेगा सब कुछ न्यूज बॉलिटिन हो या हो कोई प्रेस कॉंफरेंस या फिर आपका पसंदीरा कोई हो प्रोग्राम अब कभी कुछ भी मिस नहीं होगा 24 न्यूज एच्जी यूट्यूब चैनल सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूँ रुख्मा इस्वान मलेग मैं हूँ अबुसर मौस्ब और मैं हूँ महिश निसर जैनब का कातल कैसे पकड़ा गया किसने मुल्जम को बचाया मुल्जम ने क्या बहाने किये मुल्जम को पकड़े जाने की पूरी कहानी 24 न्यूज पर 24 न्यूज कर रहा है परदा चाक आपको बताएं के जैनब का गातिल कैसे पकड़ा गया? किसने मलजिम को बचाया? मलजिम ने क्जा बहाने किये? मलजिम को पकड़े जाने की पोरी कहानी 24 News कर रहा है हर हकाक से परदाचाक बस कुछ इंतजार और उसके बाद 24 News आपको बताएगा कि जैनब का कातल कैसे पकड़ा गया, किसने मुल्जिम को बचाया, मुल्जिम ने क्या बहाने किये जैनब कतल कैसे मुल्जिम को इंसदाद धहशत गर्णी की खुसूसी अदालत में पेश मुल्जिम इम्रान को सुप्ट सीक्यरिटी में इंसदाद धहशत गर्णी अदालत में लाया जाएगा पुलीस मुल्जिम की तफ्दीश से मुतालिक रिपोर्ट अदालत में पेस्ट करेगी इस बारे में शाहीन अतीक से जानते हैं शाहीन अतीक बताएगा कब इंसाद देशित गर्दी की खुसी अदालत में लाया जाएगा इस मुल्जिम को जी, इंसाद दैसित गड़ी की खसूथी अदालत में जेनब गतल केस के, जो मरकजी मुझम оноरान है, इनक Tabs पूलिस में बिरसार कर लात आज इनको इंसाद जाशित जजी की अदालत में रिवांज के लिए पेश करना है। अदालत के में सब्सक्राइब के लिए इस वक्त इंतिजामात है। और किसी को बगार चेकिंग के अदालत की अदूद में आने नहीं दिया जा रहा। मुझण इस वक्त पूलिस के पाक है और पूलिस ने इनको अदालत में पेश करना है। लेकिन अभी तक मुझण को पेश जा रहा है कि मुझण को कब अदालत में पेश किया जाएगा। शुक्रिया शाही नतीग अपड़ेट करे थे। साथ ने कहा है कि रिक्वेस्ट की है मुझसे कि जैनक केस का जल्द जल्द वैसला कराएं। तो मैं उन्हें भी पतर नहीं कहा है ये तक्रीर में कहा है। तो मैं वीडिया की वसादत से चीफ मिनिस्व साब को कहरने लगा हूँ कि मैं अपने सेशन जजज साब को डिरेक्शन देता हूँ कि वो डे टू डे हेरिंग करेंगे और डे टू डे टू ट्राइल पतम होगा। खादम आला की फूरतियां या बेहिसी जैनब के गमजदा बाप को साथ बठाकर हुकूमत पंजाब के इधारों और एहलकारों को बेजा तारीफें करते रहे यहां बजबाते रहे हसी का दौर चलता रहा। अगे आएं ज़रा, जहां पर आईजी साब कहा हैं, मेजर आजम आप यहां, आप आएं, चीप सक्षाब आप आएं, यह मैं चाहूँगा कि इनके रिए अधरा भी में बात करना हूँ, इनके रिए भरफूर तकी तारी लगाएंगा। दूसरी जानेब आपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह का कहना है कि वजिराला ने जैनब के वालिद को साथ बठा कर तालियां बजाएं, इस अमल की जितनी मजम्मत की जाये काम है, शरमाती है, इस तरह के वाकियात हों और उस पर तालियां बजाए जाएं, वो कामी इसम् बच्ची के साथ जो जलुम हुआ, खड़े-खड़े होके तालियां बजवाई गए, यह मैं चाहूंगा कि इसके लिए भरफूर नपी तालियां बजाएं गए, एक सुबे का चीफ मिनिस्टर, कदर तालियां बजाओ, मैं समझता हूँ, शरम के मारे डूब बनना चाहिए ग्यारा साथी, ग्यारा सो से ज्यादा लोग पंजाब में दस साल की उमर से कम इस वाक्याद के शिकार हुए हैं, आब वो तालियां कब बजवाएंगे, वाक्याद होते हैं, मगर इस किसम के नहीं के, उन खानदानों की, उन बच्चों की से जैट्टिया हों और उन पे ता वो खुशी का इज़ार किया जाएं, और मुबार के दी जाएं, ये बहुत बड़ी ज्याद्टी है, इसको जितना कंडेम किया जाएं, वो कम है लहूर में वजिराला पंजाब मिया मुहमाद शवाज सिर्फ के हमरा प्रेस कांफरेंस करने के बाद कसूर पहुंचने बर ननी जैनब की वालिद का कहना था, कि मुल्जिम पक्रा गया है, अब हमारा सिर्फ यही मुतालबा है, कि मुल्जिम को सर्याम फांसी दी जाएं, और इसे निशान इबरत बनाया जाएं. जैनब कतल केस का मुल्जिम इमरान पुलीस की तबोकों के बरक्स उतना चलाक और होश्यारण नहीं था, जितना पुलीस समझती थी, चंद पुलीस अफसरान ने तो यह तक कह दिया है, कि अगर पुलीस इस केस की शुरू से पहले दिन से कतल के बाद ही संधीदी से लेती और दुस्त लाइन पर तफिश करती, तो मौमलात इतनी संगीनी ना इक्तिया करते, कसूर पुलीस ने मुझरमाना लापरवाही का मुझाहरा किया है, आईजी पंजाब ने इस किसम के केसिस रिकॉर्ड वक्त में हल करने वाले डी पियो विहारी अमर सहीद को जी आईटी म ने शामिल किया, जो मुल्जिम के घर गए और उसे गरिफतार करके घर की तलाशी ली, मुल्जिम से तफ्तीश करने वाले पुलीस अफसरान के मताबिक, मुल्जिम ने बहुत ज्यादा पसो पेश नहीं किया, और इसके साथ सदा को बताएंगे, दूसरी बात पर ही उसने आने सारे कतल और जराइम मान लिये हैं, अब को बताएंगे, तमाम सुर्टहाल से पुलीस जतना समझी थी, इस मुल्जिम को चलाक, उतना ये चलाक नहीं था, और अगर ये कारवाई बरवक्त की जाती, तो पहले ही इसको गिरिफतार किया जा सकता था, और इतनी देर ना ह होती अगर ला परवाही ना दिखाती, पुलीस, जैनब कतल केस के लिए बनाए गई जी आई टी में, शामर ऐसे चोमेल सी, मिर्जा हसनान हमारे साथ फून लाइन पर मौजूद है, मिर्जा हसनान बताएगा किस तरह आपको शक हुआ मरकजी मुल्जिम इमरान के बारे में इसमें आड़ी इसकेने जो करवाया करता, उसके लिए कुछ इंफर्मेशन आचकी थी कि इससे कुछ मैच वह वो डियन ने, इसके लावा इसने जब दियन जी कराने आया था तो इसने कुछ एक्टिंग की थी कि मैं जैसे एक हो हार्ट पेशर्ट हूँ, और इसने इसने इ जावा जो जैकेट पहनी थी, उस दिन उसने बरोज वकुवा जैने वालत है, इसमें फूटेज में भी आ रही है, वो जैकेट भी रिकवर होगी और वो शूर्ट जैक उन्हें पहने पहने हुए थे जो उसने वसके वकुवा पहने थी किया था और शूर्ट जिन वालत है एक सूर से फ़रार हो गय था यह अपने घर में डंप हो गयता अपने घर में ही यह माझोद था यह गहीं लigजसे बाई निकला नहीं उसके बाद मश्कूख हरकात जिन से आपको लगा कि यही वो शक्स है इसमें नमबर वान तो जो थी इसमें जो इसका डीने टेस्ट हुआ था उसमें इंफर्मिशन आजुकी थी कि यही बंदा है उसके लाब इसका डीने जिस दिन करवाने आया उस दिन इसमें बड़ा ही अवाइड करने कोशिश की अपने आपको खाग मैं मरीज हूँ मैं नहीं करवा सकता बिमार हूँ तो यह काफी मुश्कूख हो गया था पिर उसके बाद यह इंफर्मिशन मिली कि इसने गट अपना चेंज की है उसके बाद सब्सक्राइब करने में इसको आफसराम की मेनत थी तमाम की हमार आर्कियो साब थे अपने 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 इसको आपके पहले बीज शेक्स को गिरिफ्तार किया था पिर छोड भी दिया गया और उसके बाद से अर्णर ऑब्जर्वेशन रहा उसमें यह ऐसा था कि चुकि यह बगड़े पहमाने पर डी एन अपने टेस्ट हो रहे थे तो नमुम्किन था कि यह आफ सो यह गहरा साड़े गहरा सो आदमी था तो उनको डिटेन किया जाता तो उसमें फार्मली हमके डी एन पैस वर्ड़ा लेके तो उनको फार्ड किया तरह ममूली इन्वेस्टिकेशन करके तो चुकि इसने यह जाहर किया कि मैं आज पेशन्ट हूँ और मैं बहुत सकत बिमार हूँ जिसकी वएसे इसको प्रापर इंटेरोगेट उसकत ना किये जा सका और यह चला गया फार्मर प्रेंटेस्ट देखे लेकिन जब उसका कनफ उसकाना हुकूमत की कारकरदगी पर मुतमई हैं और अब नज़रे इनसाफ के लिए अदालत की तरफ हैं मजीद क्या तफसलात हैं कसूर में जैनब के घर पर मौजूद हैं नुमाइंदा 24 न्यूज जीशान सब्दर जीशान आगा कीजेगा क्या कहना है जैनब के वाले त इनसियों ने जिस तरह से तमाम टीम ने जैनब के कातिल को पकड़ा है इमरान को हिरासत में लिया है और अभी उस पे केस कतल का जो है वो जारी है इसी तरह जो है उनके वालदین की जो नज़रे हैं अब वो अदालत की जानिब हैं उनका यही कहना है कि इसी तरह से उनको जि जाएगी कि ऐसे मुझरमों को ऐसे बंद कमरों में या एक अलहदा जगा पर फासी ना दी जाए बलके चोग चुड़ाय में लटका कर उन्हें संगसार किया जाए उन्हें मारा जाए ताकि बाकी जो सुसाइटी में ऐसे लोग हैं दरिंदे सिफ़त लोग उनको भी इस चीज जाएगी जगा कितना इक बुरा नतीजा हो सकता है बैयानक नतीजा हो सकता है इसी धाले से ज़इनब कतल केस की पेश राफ ताके मीडिया ने कर दिए और इसके इलावा हुकूमत ने इसका जो मुझरिम है वो जल housव सी जल पकड़ रहा है इसी धाला पुर साले केसिस सा अगवा किया गया लेकिन उसके बाद इनकी बची का कोई पता निया इसी इसी हवाले से हम जानते हैं जी सर बताईएगा कब आपकी बची अगवाई ही और आप क्या चाहते हैं साली साम टॉठी साम लेकम मैं इनसौन कह आ गए जराना इनसाफ हुए जान में आ इनसाफ हुए है और मरी बच्ची-नओंद साथ सात्वा इन अग्या में आगाइगा थे मसं प्रीकठाइगा च्पाषरी पगे आल्मी शी चीनतर सही उगए मेरा इनarentाफ हlorा अsanигा अब लमRY टीक है बहुत छुक्रिया जीशान सब्दर जैनब की रहाइशगा पर मौचूद थे बच्चों को दरिंदों से कैसे बताया जाए किस तरह इन जिंदकियों की हिफासत की जाए 24 News ने अवाम की आगाही के लिए प्रोड्राम शुरू किया है आओ बच्चों को बचाने निकलें आज 24 News के साथ मारूफ अदाकारा नादिया हुसेन इस मोहिम पर निकली है बच्चों को क्या बता रही है आईए आपको भी दिखाते हैं असलाम अलेकूं क्या हाले आप सबका अच्चा आज जहें मैं एक बहुत इंपोर्टन टॉपिक के बारे में बात करना चाहती हूँ अब कौन जानता है कि सेल्फ अवेरनेस क्या है बताओ आपको कोई हाथ पकड़ के ऐसे लिए जा सकता है आप क्या करोगे पहले हम उसे लगका नहेंगे और फिर भागेंगे और बोलेंगे हेल्फ फेल्फ येस, वेरी गॉड़ नादी अगर आज आपको कुछ बताना चाहें तो आप लोग कौन-कौन सीखना चाहते हैं वेरी गॉड़, एक्सेल्ट इस क्या चीज है? ओके ये क्या लिखा है? इसका क्या मतलब है? क्या आपके अपने प्राइवेट पार्ट्स आपके हैं और आपकी सी को नहीं दिखा सकते हैं राइट? बहुत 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 जरूरी है ये आपकी बाडी आपकी अपनी है और आपका हक है आपकी अपनी बाडी के अपर ठीके? no means? no very good very good इसका क्या मतलब है? अगर कीसी नहीत आपको सीट बताई कि हाँ देखो मैं जरा सुम्हे कुछ दिखाता हूँ या मैं तुम्हे कुछ दिखाती हूँ या मैं तुम्हे कुछ फील कराता हूँ राइट? So that is an uncomfortable secret ठीक है? So आप वो वाला secret अपने ममी या बाबा को जा के बताएंगे कि मुझे इस इस बंदे ने मुझे ये वाला secret बताया ठीक है? आप को फील हो रहा है कि ये सही नहीं है आपको बोलना है जाहे आपके ममी हो, बाबा हो, आपकी खाला हो, भुपी हो, आपका कोई टीचर हो कोई भी ऐसा बंदा या आपकोई घर में कोई कोई ट्रस्टेड परसन, राइ? So, will you remember Pants? Yeah! And will you remember the lesson for today? Yeah! Very good! किया वक्त हुआ है एक ब्रेक का? मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद है हमारे साथ रखे 24 News HD देता है पाकिस्तान और दुनिया भर की हर खबर बरवक्त लेकिन जिन्दगी की तेज रफसारी में आप कुछ मिस कर जाएं तो फुरसत मिलते ही आए 24 News HD के यूट्यूब चैनल पर आपको मिलेगा सब कुछ न्यूज बॉलिटिन हो या हो कोई प्रेस कॉंफेंस या भिर आपका पसंदीदा कोई हो प्रोग्राम अब कभी कुछ भी मिस नहीं होगा 24 News HD यूट्यूब चैनल स्यासत अगर अबादत है तो बाकिरदार प्यादतें क्यूं नहीं जम्बूरियत अगर बेहत्री निजाम हुकूमत है तो फिर अवाम तक समराज क्यूं नहीं पहुंच के इंसाफ, आइन और पानून की अमलदारी में कौन लोग रुकावट है 35 साल से जादा जम्बूरी दोर में मैशत और अधारे क्यूं कमजूर है इसलामी जम्बूरिय पाकिस्तान के अंगरूनी और बेरूनी दुश्में कौन है और क्यूं है इस मुल्क में हकीकी जम्बूरियत है ये टैरनी उप्यजोरत है आजवाम अजलिया और पॉज एक पीस देखिए प्रोग्राम पॉइंट ऑफ यू पीर से जम्बूरात रात दस बज़ कर तीन मिनट पर सिर्फ 24 न्यूज एस्टी पर मत बूलो मैं पाकिस्तान का अगला पदीर आतम है बेटची बोजो इसमें प्रोने मारी क्या बात है पापा जही जी वालों ने बहुत मुश्किल सवाल पूछी थे मुझसे और नवाश्रिफ अमायाए सोणियां मैं हूँ आपकी होस्त शिजादी एससर्चों से बाद मैं जब दूर दिल से देखता हूं उझे साधर शिदा दगात है हाँ साधर दोकोन आजा प्राडन हम जीत गए हैं अब हम वजीर आजम बनेंगे देखिये क्योंके जम्हूरियत है हर जुमाहफ़ता और इतवार की राग गैरां बचकर तीन मिनिट पर सिर्फ 24 न्यूज एजरी पर मुझे इखतलाफ है बड़ते गविज जुम से, मुझे इखतलाफ है जुम सेहने वालों से, मुझे इखतलाफ है गौम को अंधेरे में रखने वालों से राए होगी तो इखतलाफ भी होगा देखिए प्रोग्राम इखतलाफ है राए पीस से जुम्हरात रात आट बचकर तीन मिनिट पर सिर्फ 24 न्यूज एच्टी पर तज्रुबा भी सोच बिचार भी जहां लाजिम हो वहां तक्रार भी आहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डियने में पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर होती है गहरी सोच बचार होता है फिर गहरा तच्जिया यूँ बनता है एक प्रोग्राम डी एन ए देखिए प्रोग्राम डी एन ए मेरा मकसद किसी की दिल आजारी करना नहीं था मैंने स्कर्ट के बारे में चिर्चल की बात की मिसाल दी थी खवातीन हमारे मौश्रे का 50 पीसद हिसा है सोचल मीडिया पर इस बात पर इशू बनाने की कोशिश की गई कराजी में खौफ की अलामत समझे जाने वाले जाली पुलिस मुकाबलों के स्पेचलिस राओ अन्वार का बैरूने मुल्क फरार सिर्फ एक कांस्टेबल और खातून शिप्ट इन्चार्ज ने नाकाम बना दिया राओ अन्वार के फरार का मौवनत कार कौन था एरपोर्ट पर क्या हुआ एकामे से 66 बार दुबई यातरा का हवाल जगीर चौधरी की रिपोर्ट में कराची में खौफ और दश्चत की इलामा समझा जाने वाला साबिक S.S.P. राओनवार की इसलाबाद एरपोर्ट पर एक ना चली और हथे चड़ गया इमिगरेशन हुकाम के जी हां खुद को बड़ा दबंग आफिसर जाहर करने वाला जब दुम दबा कर दुबई फरार होने लगा तो एरपोर्ट इमिगरेशन काउंटर पर मौजूद कॉंसेबल टैमूर कमर ने दसाविजा तलब कर ली और जब राउनवार से बेरून मुल्क जाने का अजाज़त नामा मांगा तो उसने बेरून मुल्क छुटी वाला लेटर पेश कर दिया लेकिन यहां उसकी एक ना चली और हैलकार ने फौरण अपनी शिफ्ट इंचाज शुबाना सदीकी को तमाम हालात से आगाह कर दिया फिर क्या था राउनवार की शुरू हो गई उल्टी गिंती खातून आफिसर ने पहले तो बोर्डिंग पास मनसूख करवाया और फिर मतलिका एरलाइन को आफ लोड करने के लिए कहा और यू दबंग एससपी का बेरून मुलक फरा होने का खाब चकना चूर हो गया 24 न्यूस को हासिल होने वाली तफसिरात के मताबिक राउनवार को कराजी से इसलामबाद तक पहुंचने में सिंध पुलीज ने बरपूर मौावनत फराहम की राउनवार ने इमिग्रेशन वालों से बचने के लिए आखरी मुसाफर बनकर अपनी बोर्डिंग करवाई दस्ताविजास से ये इंकिशाफ भी सामने आया है कि अकामा होल्डर एससपी एक, दो या तीन मरतबा नहीं 66 बार दोबई याता कर चुके हैं और हर बार वो कराजी से उडान भरते रहे हैं इस मरतबा उन्होंने इसलामबाद एरपूर्ट का इंतखाब किया जो उनके लिए कोई नेक शगून साबित नहीं हुआ जराय का कहना है कि एरपूर्ट पर पेश आने वाले तमाम सुरतिहाल से वजीर दाखला और डीजी एफ़ाई को आगा कर दिया गया है राउन वार के बिरूनी दौरों और अकामे की तहकीकात भी शुरू कर दी गई है दूसरी जानव इतने बड़े बासर पुलीस आफिसर को आफ लोड करने वाले इमिग्रेशन एहलकार अब अदम तहफूज का शिकार नजर आते हैं जराय ने खच्छा जहर किया है कि इस कारवाई पर लेने के देने भी पर सकते हैं कराची में कतल होने वाले इंतजार केस में आहम पेश रफ्त हुई है SSP, मुकदस और और मदिहा क्यानी को आज CTD में तलब किया गया है CCTV फोटेज की मदद से हम शवायद मिलने के बाद पेश रफ्त जल्द मंजर आम पर लाने का फैसला भी किया गया है आहम ख़बर से आपको आगा करें है कराची में कतल होने वाले इंतजार केस में हम पेस्टर फोई है जान थे रेपरी बियोरेसी इफ़ जिल एहदर बताएगा क्या पेश रफ्त हुई है जी देखें इंतजार मर्डर केस जो हो था इसके बाद साउथ जोन की जो पुलिस थी वो इन्वेस्टिकेशन कर रही थी ताम ताफ़जात के बाद जो है सीटीडी में इसको ट्रास्टर कर दिया गिया था आज जो हमारी बात हुई है डी आईजी सीटीडी आमिर फारु की उनका कहना ही है कि आज मजीद बियानात के लिए जो है मदिया क्यानी जो के इसकी में एक्यूज है वो और इसके इलावा जो दूसरे हैं इनके एसेसपी जो है सीलसी से साबिक अब एसेसपी मुकद्दस है थ जो उनको तलब किया गिया इन दोनों के बियानात मदिया क्यानी के और इनके बियानात लिए जाएंगे इनका तमाम का मुबाइल डेटा भी आसिल कर लिया गिया है कि ये जिस वक्त वाकिया हो था एसेसपी मुकद्दस है था उस वक्त कहा थे जो एसेसपी का कहना यह है कि जिस फ़क ये वाकिया वो अपने आफिस में मौजूद थे ताम जो इनकी पुलिस पार्टी थी जो इस फ़क सीटीडी की रासत में ग्रफतार हैं उनके खलाब मुकदमा भी दर्च किया गया है उनके भी मज़ीद बियानात लिये जाएंगे इनतजार के जो वालिदें उनको वक्तन वखतन महाँ पे सीटीडी बिलाया जा रहा है उनके बियानात भी लिये जा रहे हैं जबकि उनको जो सीटीडी फुटेजे वो भी दिखाई गई गई जिससे वो काफियत तक मुतमई नजर आ रहे हैं आमिर फारुगी के कहना है कि जो हकाइक हैं जो सीटीडी वी कैमरे की मदद से जो शवाइद मौसूल हुएं और बियानात लिये जा रहे हैं उसके बाद जो हकाइक हैं वो जल्द मनजरे आम पर भी लाएंगे शुक्रिया से लहेदर इंतजार कतल केस का मौमला इंतजार के वालिद ने 24 न्यूस से गुफटबू करते हुए कहा कि कल सीटीडी के दफ्तर बुलाया गया था एक दिन गुजरा है नई तफ्तीश से उम्मीद करता हूँ कि मुझे इंसाफ मिलेगा उन्होंने मजीद क्या कहा जानते हैं वहां मौझूद 24 न्यूस की नुमाइंदे अली रजा से अली रजा बताईगा क्या कहना है इंतजार के वालिद का इंतजार कतल केस डिफेंस में एक और नौजवान को बारा दिन कबल गोलियों को निशाना बना कर गतल कर दिया गया था अब ही इस वक्त मैं इनके घर पर मौझूद हूँ इंतजार के वालिद मेरे साथ हम रहा है थाना जाती कारवाई होती रही दस दिन तक वालिद इंतजार इंतजार के दियाक साथ को कह रहा है काउंटर टेरिरिजम डिपार्टमेंट उनके जो उनको जो लीट कर रहे हैं आमिर फारुक साथ जो इस वाके की तफशिश कर रहे हैं तो वो कल आये भी थे मुझे बुलाया भी था मेरी उनसे मिटिंग हुई है सारे शवाहिद देखें सिसी टी भी फोटिज देखी है तो उनसे मैं मुतमें तो हूँ लेकिन मैं अभी कोई फैसला या राय नहीं दे सकता कि मेरी तफशिश किस तरफ जा रही है जी बलकुल इंतजार के वाले जियाक साथ यही कहते दिखाई दे रहे हैं अब भी कि जो पुलिस की कारवाई है और जो जो जल्म मेरे साथ हुआ है उ अब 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 फैसला करना उनके लिए मुश्किल हो गया है कि अब क्या इंसाफ इंतजार को और उनके एले खाना को मिल पाएगा या नहीं इस पर भी हम जानेंगे अपने चीफ बिरो चीफ 24 निउस कराची आजा मुहमद साकिब से रादा मुहमद साकिब बताएगा क्या कहना है दर्खास को जार का जी देखिए ये जैकसं का इलाका है जिसके रहायशी हाजि शेज दमान उन्होंने ये दर्खास दाहर किये थे के जाना है और उनके खानदान को जंकिया भी जारी है दो जन्वरी 2018 को मौतल S.S.P. राउ अन्वार प्राइवेट गारियों में अपने एलकारों के हमरा आया और उन्हें हिरासा करने ही कोशिश की जा रही है शोर मचाने पर वहाँ पर जो मौझूद जो ड्राइवर्स हैं अलाका मकीन है वो पहुंच थे हैं उन्हें जब राउ अन्वार को देखा तो उसके बाद वो लो वहाँ से भाग गए लेकिन इस वरे से उनका ये कहना है कि उनका जायदात का तनादा काफी अर्से से चलना है और वो ये चाहने कि उन्हें ताहफुस पराब किया जाए तो अदालत ने दर्खास की अभी समाप नहीं की है तामी दर्खास एस विलाव अन्वार के खिलाब दायर की गई है और इसमें इस्टदा ये की गई है कि उन्हें तहाफुस पराब किया जाए रजा साकिब आप हमारे साथ ही मौजूत एक आप में दर्खास के हमारे से आगा करतुदा कराची में एटीम स्केंडल केस में डिफेंस से गरिफटार चार चाइनीज बाशिंदों को जुरिश और मजिस्टेट जनूबी में पेश कर दिया किया है तफ्तीशी अफसर ने कहा है कि केस में अभी चालान जमा कराने के लिए मौलत दी जा है क्योंके अभी केस में बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं लवाजमात हैं जिनको जीनी काउंसल खाने से भी हासल करना है और कई जो शुषवाईद हैं वो भी अभी बाकिया है अदालत ए फाईए के तफ्तीशी अफसर को मौलब दे दिय है साथ सर्वजी तक मौलब देते हुए मौलबान के अदालती रिमान में तौसी कर दिया गया है माम मुल्दमान को डिफेंट के लाके से गिर्फार किया गया था और उन पर इल्जाम ये कि जो आउटोमेटिक टेलर मशीन होती है वहाँ पर वो इसके निंग मशीन नस्थ करते हैं उसके बाद जो है जो जो शेहरियों का डेटा है वो हासिर तरने में कामियाब हो जाते हैं साके से ही जी राजा साके जी देखे चिन में जो पानी की अबतर सुरतहाल है उस पर एक कमिशन जो काइम किया गया था जो जिस्ट अमीर हानी मुस्लिम इस कमिशन की फिलाहल सरबराई कर रहे हैं वो उन्होंने पबलिक हैल्स सेकेट्रिक इद्स के मौके पर सख्त बरहमी क जाह crawl किए उनका ये कहना है कि इन्होंने प्तादिज जगों पर दोरे किया हैं जिनमें कींजड़ जी जील हैं, हैदरबाद के मुश्रवडियμεं पिप्री का इस में कराची वाड़ कमिशन ने सेकेर्टरी पब्लिक हेल्थ को और चीफ इंजिनर को 25 जनवरी को जाती तोर पर कमिशन के रूप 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 पेश होने का हुक्म दिया है शुक्रिया आप हमें आगा करते रादा साकिर बगएर नमबर प्लेट के सरकारी गाड़ियां जेरे इस्तेमाल क्यों हैं वजिर अलासिन टंडू आदम में बगएर नमबर प्लेट के सरकारी गाड़ी देखकर बरहम हो गए मजीद क्या तफसलात हैं आजाद नोडियों हमारे साथ मौजूद है आजाद अबडेट पीजेगा इस हवाले से वजिर अलासिन ने तमाम में एकमा जारी किया है जो भी बगए नमबर पर रही गारी हैं इस्तमाल कर लेसे इनको रोका जाए इनको फूरी तोर पर रेजिस्टर कराया जाए रेजिस्टर कराया जाए बहुत शुक्री आजाद आपका खाजा आसिफ नाहिली केस में गैर मुल्की अकांट में कड़ोरो रुपे की बेनामी मुन्तकली के हवाले से तेरीक इनसाफ ने दस्ताविजी शवाहद हासल कर लिये मजीद क्या तफसलात हैं वलीद चौदरी हमारे साथ मौजूद है वलीद आगा कीजेगा पीटी आई ने हासल शुदा दस्ताविजात मीडिया को भी जारी करती है अज़ी बिल्कुल देखें ख्वाजा आसिफ की नाहिली केस में एक एहम पेशरफ दूई है जो पाकिस्तान तरीक इनसाफ इसकी जाने से ये दावा सामने आया है कि जो गैरमुल की एकाउंट में जो क्रोड़ो रुपे की जो बेनामी मुंतिक लिया है उसका भी जो है वो पाकिस्तान तरीक इनसाफ ने इंटिछास की है पी टी आई के रैनुमा इसमान डार की ये अर इसमान डार का इसाफ ढाले से ये कहना है कि खवाजा आसिफ ने बेनामी डालेक्जन उसके जरीक जरीक Might launder की जो इसमाना डार का मजीद के लिए एक काउंस के जो बेहरए इसमान डार का मजीद कि खबरेक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहे हैं तो फुर्सत मिलते ही आई 24 News HD के YouTube चैनल पर आपको मिलेगा सब कुछ न्यूज बॉलिटन हो या हो कोई प्रेस कॉंफेंस या भिर आपका पसंदीरा कोई हो प्रोग्राम अब कभी कुछ भी मिस्स नहीं होगा 24 News HD YouTube चैनल स्यासत अगर अबादत है तो बाकिरदार प्यादतें क्यों नहीं हैं जम्बूरियत अगर बेहतरी निजामे हुकूमत है तो फिर अवाम तक समराज क्यों नहीं पहुंचते हैं इंसाफ, आईन और पानून की अमलदारी में कौन लोग रुकावट हैं 35 साल से जादा जम्बूरी दोर में महिशत और अधारे क्यों कमजूर हैं इसलामी जम्बूरिय पाकिस्तान के अंगरूनी और बेरूनी दुश्माई हैं कौन हैं और क्यों हैं इस मुल्क में हकीकी जम्हूरियत है यह टेरिन और फिजोन की आजवाम, अधलिया और पाउज एक पीस पर देखिए प्रोग्राम पॉइंट ऑफ यू पीर से जम्रात रात दस बज़ कर तीन मिनट पर सिर्फ 24 न्यूज एस्टी बेरूट मत बूलो मैं पाकिस्तान का अगला बदीर आतम हूँ बेटीच्यू बोजो इसमें रोने वारी क्या रात है पापा जिए जी वालों ने बहुत मुखिल सवाल पूछी थे मुझसे ओन नवाज शरीफ अमायाए सोनिया मैं हूँ आपकी होस्ट शिजादी ऐसर्चू मैं जब भी दूरीब से देखता हूँ मुझे साथे शी दाज़ाट है हाँ सा दोखाउन हाँ सा फ्राणन हम जीत गए हैं अब हम वजीर आजम पनेंगे देखिए क्योंके जम्हूरियत है हर जुमाह, हफता और इत्वार की राग गैरां बज़ कर तीन मिनिट पर सिफ 24 नियूल्स एज़्डी पर अख्तलाफ भी होगा देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ इराई पी से जम्हरात रात आठ बचकर तीन मिनिट पर सिफ 24 नियूस एज़्डी पर तजरुबा भी, सोच बिचार भी जहां लाजिम हो, वहां तक्रार भी आहं कौमी मसाइल पर होती है बहस डियने में पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर होती है गहरी सोच बचार होता है फिर गहरा तच्जिया यूं बनता है एक प्रोग्राम डियने देखिए प्रोग्राम टियने तीर से जुमेरात रात यारा बच कर टी मिनट पर सिर्फ 24 न्यूज एच्टी पर आपको बताएंगे शिमाली वजरस्तान के सरहदी इलाके में ड्रोन हमला हुआ है इस ड्रोन हमले के नतीजे में हकानी ग्रुप के कमांडर एहसान और फुरह समय दो अफ्राद हलाक हो गए हैं गुजरावाला के लाके नुशहरा बिर्का में नवाही गाओं कोटली मंशू बजली चोरी कर्था फक्रड आ गया और अप्रेशन के दौरान बासर जमिदार ने गैप को टीम पर हमला करवा दिया कुजरावाला पुलीस के मताबिक गैप को टीम पर हमला करने वाले मुस्लिम लीग नून के साबिक M.P.A. मान अतवर के करीबी रिष्टेदार हैं आहम खबर से आपको आगा करे हैं गैप को टीम पर हमला भी करवाया गया जानते हैं बियोरो चीफ शफकत इमरान से शफकत इमरान बताएगा कानूनी दोर पर कोई कारवाई की गई ह और ये कोटी मन्चू जो है वहाँ पे कल गैपको टीम ने बाकाईदा ऑपरेशन किया है और ऑपरेशन के दुरान ये वाक्या हुआ हुए कि वहाँ पर जो एस्टीम थी साथ उनकी परदी फारी गई है एससाइए मज़र उसके बारे मताया जाता है कि उसको भी दखनी किय है और ये तक्रीम पूरा जो है वो बिजली चोरी करता है इनके खिलाफ बहुत बड़ा अपरेशन किया था वहाँ पर जो एसी हैं उन्होंने बताया कि वहाँ पर हमारी टीम बहुत पहले भी गई लेकिन वहाँ पर जो बासर लोग है वो गैपको टीम पर हमला कर देते हैं आज भी वही हुआ और बीज के क्रीब अपराद के खिलाव आफ पाईयरें दर्च कर दी किया है और बताया यही जा रहा है कि वहाँ पर जो साबक एमपी हैं मुसमिन नून के अमानत विरक उनके बासर लोग हैं बासर जिमेदार हैं जो ये उपरेशन करने वालों को रोक जआने बे बीज के जानत रहा हैं कि लिज पर जिम पर हमला कि लिए अफाईयरें दर्च के रही हैं और बासर रहे हैं और वही हैं łगेदा और बीज मुसमित कर आ कि गिए आए वुरस धुरान रही है कि वहल肉 है जखिए जो जब नर्छ आए जब यह 40 से जायद वहाँ पे लोग ठाने में बैटे हुए यह फ़ायरे रुखारे थे, भुकला थे वहाँ पर उनका कहना था कि यह फ़ायरे ना देजी के हैं, लहाला कि वहाँ पर गैपो टीम पर इसकदर शदीद तिशद्द का निशाना बनाया गया है, वहाँ पर S.P.O. को S.P.O. को दखनी किया गया, अब उनका कहना इसके बारे में दुबारा उप्रेशन किया जाएगा, जी. ये बता रहे हैं शवकत इम्रान पंजाब का दूसरा बड़ा दिल का स्विताल वजीराबाद इंसिट्यूट अफ काडियालोजी मनसूबे का आगाज तो हुआ दोजार चे में और पी सी वन की मनजूरी की गई दो हजार बारा में यानि पहले छे साल ही ये मनसूबा सियासत क की भींड चड़ गया असल में ये मनसूबा सा चोरी परवेज लाइगा ये जान बूज का इसको पसे पड़ता डाला जा रहा है कि ये चोरी परवेज लाइज साब का जो नाम है वो हाईलाइट होगा मैं दो साल तो आ रहे हैं थे हर वार दी वार में हुए किया जाना है कि वार तो आपरेशन होएगा दो बाद होएगा छेज लाइक संगम पर बनने वाले दिल के इस हस्टाल पर अब तक पौने दो अरव रुपे खरच हो चुके हैं मगर बदकिस्मिती से अभी भी ये हस्टाल दो बजे बंद हो जाता है हस्टाल के अंदर ओपीडी को शुरू ह दो साल का अरसा गुजर गया है उपरेशन तो दूर की बाद दिल के अमराज से मतलग मुकमल टेस्ट भी नहीं हो पाते जबके दिल के अपरेशन के लिए मंगवाई जाने वाली जदीद मिशीनरी बरवक्त बरूने मुलक से मुन्तिकल ना होने पर इजाफी रकम भी देना पढ़ रही है रेट की वेरियेशन की वएसे हमारी तीन चार आइटम जो थी वो लेट हो गई थी जिसकी वएसे हमें ये डिले का सामना करना पड़ा हुकूमत बंजाम ने ये दावा किया था किस ताल में दिसमबर के आकर पर दिल के उपरेशन शुरू हो जाएंगे मगर ऐसा ना हो सका एक मर्दबा फिर मार्ज को उपरेशन यूनिट चलने का दावा किया जा रहा है कैमरामें मतीन बजमी और शौकर भटी के साथ शफकत इम्रान 24 न्यूज गुजरावाला खबरों का सल्सला जारी है यहां पर लेंगे एक ब्रेक हमारे साथ 24 न्यूज एच जी देता है पाकिस्तान और दुनिया भर की हर कबर बरवक्त लेकिन जिन्दगी की तेज रफसारी में आप कुछ मिस कर जाएं तो फुरसत मिलते ही आए 24 न्यूज एच जी के यूट्यूब चैनल पर आपको मिलेगा सब कुछ न्यूज बॉलिटिन हो या हो कोई प्रेस कॉंफेंस या भिर आपका पसंदीडा कोई हो प्रोग्राम अब कभी कुछ भी मिस्स नहीं होगा 24 न्यूज एच जी यूट्यूब चैनल सियासत अगर अबादत है तो बाकिरदार प्यादतें क्यों नहीं जम्हूरियत अगर बेहतरी निजाम हुकूमत है तो फिर अवाम तक समराज कुछ नहीं पहुंच के इनसाफ, हाइन और पानून की अमलदारी में कौन लोग रुकावट है 39 साल से जादा जम्हूरी दोर में मैशत और अदारे क्यों कमदोर है इसलामी जम्हूरिय पाकिस्तान के अंगरूनी और बेरूनी दुश्मन कौन है और क्यों है इस मुल्क में हकीकी जम्हूरियत है ये टैरनी उप्रिजोरती है आज अवाम, अदलिया और पॉट एक पीस पर देखिये प्रोग्राम पॉइंट अव यू पीर से जम्हरात रात दस बज़ कर तीन मिनट पर सिर्फ 24 न्यूज एस्टीवर्ट मत बूलो मैं पाकिस्तान का अगला बदी रहाते हूं बेटीच्यू बोजो इसमें रोने वाली क्या बात है पापा जी जी वालो ने बहुत मुश्किल सवाल पूछी थे मुझसे तो नवाश्रीफ नमायाए सोन्या मैं हूँ आपकी होस्ट शिजादी एससर्चो ने जब दूजिल से देखता हूं मुझे साथर शिजादा राट हाजा दोगाउन आजा फराडू हम जीत गए है अब हम वजीर आजम बनेंगे तेखिये क्योंके जम्हूरियत है हर जुमाहफ़ा और इतवार की राग गैरां बच कर तीन मिनिट पर सिर्फ 24 न्यूज एजरी पर मुझे इखतलाफ है बड़ते हुए जल्म से मुझे इखतलाफ है जल्म सहने वालों से मुझे इखतलाफ है कौम को अंधेरे में रखने वालों से राए होगी तो इखतलाफ भी होगा देखिए प्रोग्राम इखतलाफ है राए पीसे जुम्हरात रात आठ बच कर तीन मिनिट पर सिर्फ 24 न्यूज एच्टी पर तज्रुबा भी सोच बिचार भी जहां लाजिम हो वहां तक्रार भी आहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डियने में पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर होती है गहरी सोच बचार होता है फिर गहरा तश्या यूँ बनता है एक प्रोग्राम डी एने देखिए प्रोग्राम डी एने तीस जुमेरात रात ग्यारा बच कर टी मिलट पर सिर्फ 24 न्यूज एच्टी पर पाकिस्तान में बच्चों के लिए 27 और 28 जैन्वरी को लाहॉर में रंगा-रंग साइंस मेला सजेगा बच्चे शिर्कत के लिए अभी से हो जाएं थैयार मजीद इस रिपोर्ट में साइंस के लफ सुनते ही अकसर लोग खाइफ हो जाते हैं कि शायद कोई बहुत मुश्किल तास सरप्यान पड़ा मगर लाहॉर साइंस मेला की टीम ने इसे बच्चों का खेल बना दिया एक ऐसा खेल जिससे बच्चे लुफ अंदोज होंगे और बार बार खेलना चाहेंगे इस मेले की इंट्री है बलकल मौफ कोई टिकट है और ना ही पास की बंदश खौर्जमी साइंस सुसाइटी ने साइंस मेले की रिवायत बरकरार रखी 27 और 28 जनवरी को एक मरतबा फिर फेरोसपुर रोड परवा की अली इंसिट्यूट में दो रोजा साइंस मेले का इनकात किया रहा है जहां खेल खेल में बहुत कुछ सेखने को मिलेगा साइंस मेले का इनकात किया जा रहा है लहौर में लहौर मेले पर बात करने के लिए डॉक्टर मुहमद सभी अन्वर एसोसियर फिजिक्स डिपार्टमेंट लंफ मेंड लंफ जुनिवस्टी हमार साथ स्टूडियों में मौजूद हैं उन से जानते हैं तमाम इस तरह सुर्थ हाल पर परफेसर साब बहुत शुक्रिया आप देने के लिए बताएगा पाकिस्टानी बच्चों की साइंस के हावारे से दिल्चस्पी कैसी है मेले का निगात क्या जा रहा है पाकिस्तान में साइंस को आम तोर पर एक खुशक मजमून के तोर पर तसबूर किया जाता है जो किताबों में बंद है अब आप देखें साइंस मेले में साइंस जो एक खुशक मजमून है उसको मेले के साथ मुनसलिक कर दिया गया है कि बच्चे हंसी खुशी साइंस को दिल्चस्प अंदाज में उसकी तुमाम हैरत के साथ उसको देख सकें, उसका मुशाहिदा कर सकें, यहां बच्चे अपनी इजादात लेके आएंगे, यूनिवर्सिटी के तलबा अपनी इजादात लेके आएंगे, बहुत सी सनते यहां पे मौजूद होंगी, हैरत अंगेज साइंसी तजर्बे दिखाए जाएंगे, टेकनॉलोजी के मजाहिर दिखाए जाएंगे, और इन सब का मकसद यही है, कि हमारे नوجवानों में, बच्चों में साइंस का शौूर पैदा किया जाए, हमारे मुलक को जो दरपेश मसाइल है उनका साइंसी अंदाज में हल सोचने की इस्तेदाद और काबलियत पैदा की जाए, हमारे मुलकी वसाइल के कफायत शाराना इस्तमाल के बारे में सिखाया जाए, शमसी तवानाई के बारे में बताया जाए, इस साइंस मेले में साइंस के हर शोबे से मजाहिर पेश किया ज तो एक ये रंगा-रंग तक्रीब हमने खारिजमी साइंस साइटी और अली इंस्टीट ने मुनकत की है ताके बच्चों के अंदर नौजवानों के अंदर साइंसी जौक पैदा किया जाए और अवाम और साइंस दानों को आपस में एक दूसरे के करीब लाया जा सके। पढ़ाते हैं वो तो खुशक अंदाज में पढ़ाते हैं लेकिन साइंस दरसल साइंस जैसी रंगा-रंग और मुतनवे चीज़ मैंने तो आज तक नहीं देखी कि उसके अंदर है आप कुद्रत के मजाहिर को देखते हैं आपकी अकल डंग रह जाती है अब साइंस को दिल्च साइंस मेले का कि इसे अवाम तक अवाम की जुबान में असान लेंग्विज होगी आसान जो है वो सहुलियात दी जाएंगी ताके लोगों का इंटरस्ट जो है वो डिवेलप हो सके तो यह बताएगा जो स्कूल और कॉलेजिस हैं जा बच्चे जो हैं वो इसमें इंटरस् अरीका क्या रखा है आपने इसके लिए हमारी फेस्बुक पे आप लाहॉर साइंस मेला सर्च करें आप गूगल पर सर्च करें हमारे सोशल मीडिया पर इस वक्त इसकी बहुत तशहीर की जा रही है आप हमसे किसी भी अंदाज में राबता कर सकते हैं दाखला बिलकुल मु बहुत शुक्रिया रोट साब वक्त देने इच्छे जो है वो इन अगात किया जाएगा मेले का तमाम जो है वो तपकात का इसमें इंटरस्ट है और साथ-साथ ये भी कहा जा रहा है कि तमाम लोग इसमें इंटरस्ट लेंगे और साथ-साथ इसमें पार्टिस्पेट भी कर इसके साथ ही न्यूस्टूडियो से फिल वक्त इतना ही तो